नमस्कार, मैं नीतावल्ला, एक बार फिर आपके समख्ष हाजर हूँ, आज कुछ कहानिया लेके हाजर हूँ, क्योंकि जैसे मैंने लास टाइम भी बताया था कि मैं अलग-अलग जॉनल्स में लिखती हूँ, स्टॉरीज लिखती हूँ, कवेताइं लिखती हूँ, नज में हिंदी पंजाबी बोचपुरी में भी लिखती हूँ, तो इस बार थोड़ा सजायका बदलते हैं, और दो थीन कहानिया लेके हाजर हूँ, आपने, हापी न्यू यार टु एब्रीवान, ये दो थीन लाइने, नई सुभा, नई साल के नाव, एक नई भोर मुस्कुराती हुई, उमीद एक कोने से जांकती हुई, मैं हूँ, तो तुम हो, असमा छू सकते हो, वो तुम हो, दर्द के किस्सों को पुराने बक्सों में बन कर देते हैं, दर्द के किस्सों को पुराने बक्से में बन कर नई रस्ता सुनानी है, जो बीत गया वो कल था, नवीन प्रेर हो चेतना हो बस तुम हो हमारी लाइव इतनी ज्यादा स्ट्रॉक्चर्ड है पूरे टाइम टाइम और हमें एक कॉम्पटेशन सा लगा रहता है भाग रहे होते हैं बस पूरे टाइम एक फिक्सा स्केड्यूल स्ट्रॉक्चर्ड सी लाइव एक डिफिर्ट्सार कोशस करते हैं चलो कुछ चीजों को को बखेरा जाएं चलो आज कुछ चीजों को बखेरा जाएं कुछ मनमानियां कुछ वदमाशियां की जयें बहुत कर इनेसी लगी है जिंदगी इसे एक तूफा का सामा बनाया जाएं एक नई कहानी सुनाती हूं पहले मैं जैसे मैंने पहले भी बताया कि मैं पंजाबी में भी लिखती हूं तो पंजाबी की एक कहानी पाटशन का दर्द आज भी आपका अपने बुजगुरुगों की आँखों में दिख जाएगा अपनी दादी से अपनी नानी से आपने कई किस्से सुने होंगे वो खलिश आज भी दिलों में जिन्दा है ये एक कहानी उस खलिश के नाम प्रकाशकौर कहानी पंजाबी मैं सुनावगे। ठिक ठिक ठॉक ठुक ठुक , खुरपी नाल कुछ खोदन दियवाजां। प्रकाशकौर है की कर रही है? आंग़निश परकाशकौर मटी दफरष खुरपी नाल खोदरी सी, चांदनी राते एच गठरी जिपनी बैठी सी. गेने निकाल रही हैं जी आखेर कुछ ते कोल हो नहीं चाहिदा है डाक्टर साब किननी मेहनत नल बनाया असी अपना कार प्रकाश कौर दिया अठागा मों गई हैं जान है तो जहान प्रकाश कौरे तो सलामत रहे सड़ नल साथ सलामत रहे फिर बनाला ंगे कोई गल नहीं हुनका लेकर पोफटन तो पहले असी उस पार नेकल जाना है हाँ जी हाँ जी चलो जी चलो बार बैल गाड़ी ते गठरी कपड़े ते दोना बच्चिया नू चड़ाया डाक्टर साब ने हाथ दैकर पत्री नू अपनी जनाने नू प्रकाश कौर नू उपप आस्ता का दूर होई जा रहे आसी बैल गाड़ी अग्येवा दरी सी फ्रीद पाई आस समध सही है गिये ना असी सही रस्तेत है गिया ना हाँ हाँ डाक्टर साब तुसे चिंता न कल अच्छे नाल चंगी नाल कंबल पेट लो तो आन्नों कोई हाथ भी नहीं लगा सकेगा तो आड़े बड़े सानने मुझ पे जे पिछले बरस तुसी मेरे पुत्तर दा इलाज ना कर दे ते मेरा पुत्तर अल्ला नों प्यारा हो गया सी ना पाई मैं की असान करांगा बस असानते में तेरा मनांगा सलामत बस किसे तरह हिंदुस्तान पहुंच जाईए डाक्टर सा आँ की हो गया बैल गाड़ी बाले ने किया जिनना नाल हारवे लेदा उठना बैठना सी सान्जी बुर्की सी ओही एक तूचे दे लवदे प्यास से हो गये जिदा पहले निकल गये ओते बारी नेरी जिड़े रह गये ओना दा रब राखा हाँ आपाई एक लकीर खिच के करोडा दिया बादी वाले मुल्क दा फैसला कर देता जालमाने तुसी केंदे सी कबीले च रहना है पिंडे च रहना है लोगां दी सेवा करनी है जे शेहरे छोंदे ते कदों दे पार हो गये होंदे तुसी कदी मेरी सुनी नहीं प्रकाशक और अपना दर्द नहीं समाल पारे सी उन्दी अखांत वा थ्रू बग्गी जा रहे सी मैं केंदी सी तुमानों शेहरेच रहनेया नाना पिंडेची रांगे तुसी मेरी कदी न सुनी तुसी चिंता न करो पैंजी बेल गाडी वाले ने आख्या मैं तुमानों सही सलामात उस पार पचांदी पूरी कुशिश करांगा तरी सामली होते एक साइकल सवार बड़ी देजीना साइकल ते पैडल मारता हो यार यासी की पाई ठेर जा ठेर जा खाड़ जा क्यों गया थोड़ी जा रहे हैं पाई इन न पुछो गड़ियां ती गड़ियां कट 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 के पेज रहने ओ बबाबा तुसी स्ट्रेस सन न जायो बड़ा सिया पाई बाल गाड़ी वाला उन्हें राय दिती कैन लगा डाक्टर साब तुसी मेरे कार चलो थोड़ी दर रोटी पानी खाके बच्चे भी पुखे ओंगे राम काले ना ते फिर स्वेरे निकल जाना न आप आई तुसानों लंबरदार दे कार चड़ दे वो मेरा दोस्त है गया जानन वाला है गया कोई गड़ी तंजाम कर देगा असी हिंदुस्तान निकल जावाँगे जो हो गुमसाई अधरक कुट के पाई चार्च कड़क स्वाद आएगा हाकेम सिंग में प्रकाशकौर नू सर्थ थले तक पायर तक कूड़ देवे गया प्रकाशकौर जमीन इच अखां गड़ाए खड़ी सी दुआ कर रही सी जमीन भट जावे ते उन्दे अंतर समाजर सिर्दा दुपट्टा पतानी किद्रेग डिग गया तदों अंदरों हाक कम दी पत्नी नसीबन आई उन्हें प्रकाश कोरते सिर्दे दुपट्टा पाया ते बोली वेर जी चिंता न करो डाक्टर साथ तुस्सी अथे राम करो मैं प्रकाश नू ते बच्चियानू अंदर ले जानीया कुछ खान पीन दा विंजाम करनीया पत्निया अपने पती द नियत ते नजर दोन आदर पता उंदर ना चिंता ना करो डाक्टर साथ अल्ला निचाया ते सब ठीक हो जाएगा हाकिन साथ किद्रे एक कार दा बस दा कुछ भी इंतजाम कर दियो बस आनू एथू निकल वा दियो किसी तरीके कल स्वेरे तड़के निकल जावागे मैं करांगा डाक्टर साथ अंदर आकर प्रकाश कौन नों बोले बड़ी मुश्किल नाल इंतजाम होया है तिन लोग गांदी ही था हैगी उत्थे बेहन दी तुसी चिंता ना करो जी छोटा ते वैसे भी गोदी चिबै जाएगा पस किसी तरीके निकल जाएगे वाई गुरू कि जाएगे जगानी ठुस अंदुस प्रकाश कर अंदरो रोटी दा डबा लेया हाँ के मुथे खड़ा से बोला हाँ जाओ जाओ जी तुस्य अंदरो रोटी लेया प्रकाश जल्दी नाल अन्दर गयी 5 मिंटा वापस आई ते देख दी न गडडी न डाक्टर साव न बच बद हवास जी कदी सज्चे देखे थे कदी खब्बे समझी नाये कि किते गए किते गए गड़ी किते गए डाक्टर साब किते गए पच्चे खाकिम ने क्या ओगड़ी पार गई सी तेनों दूजी नाल पेज जांगा कल स्वेरे प्रकाश कोर मनमन पारी पैर कसी इट दी अंदर आ गई दिवार दा सारा लेकर निडाल जी फर्ष ते सरक दी बै गई दिल दिमाग आप पसिछ पेड़े पैसी किंदी सुने किंदी ना अचानक उन्हों कुछ खयाल आया उन्हें अपने गिरयबां मिच हाथ पाया टाटोलिया एक पुड़ी मिले कागस दी एक पुड़ी डाक्टर सामने जदों गाउं इचो निकल दे समेकार जरू छड़िया सी ताँ भड़ाई सी कैन लगे जद लगे कि हाथ पल्ले कुछ न हाशी होन कोई तरकीब नहीं का मानवाली कोई रस्ता नहीं कोई साथ नहीं तो एन्नु खाले प्रकाशकोर नु लग्या डॉक्टर साम साब न चंगे वेले पड़ाई पाणे फिर आ थे नु खाले रिख पुड़ी प्रकाशकोर ने निगल लगे यह कहानी कुछ-कुछ सच थी कहीं न कहीं हमने अपने सबने सुनी होगी अपने बड़ों से अगली कहानी जो सुनाने वाली हूं वो थोड़ी सी फन में है थोड़ी सी यह भी थी तो एक लाइटर नोट पे कहानी सुनाती है थोड़ा सा लांग्वेज चेंज करूंगी आप लोग सब लोग एंजोई करेंगे उसको गाउं के परिपेक्षस लेके कहानी हाजर हूं यह थोड़ी सी लांग्वेज भी वैसी ही है ओ रम्मुआ की दादी लच्छो जोर जोर से चिल्ला रही थी काईरी बन्नो क्यों बावरी हुई जा रही है सुबेरे सुबेरे मुर्गे की फटी बांग सी बोले चले जा रही है दादी भिन्ना की बोली है चलो चलो पंचायत का बुलावा है हैरे पंचायत क्यों ॉब्हूरी का हो गया हम को का मालू बहुत जाम लग रही थी समही जाम रही थी तो हमने सुचा तो मों को लिभाई चेने अच्छा कि यारी छट के वाड़ की सांकल खूटी में और साड़ी का पलू कमर में कसके दादी पंचायत की उलब की पंचों की जमात बैठी थी मदुमक्खी सी भनबना हट बर्गत के पेड के चारों गोर गाउं की चन पंचायत बैठी थी और चबूत्रे पर सारे पंच विराजमन खामोश हो जाओ सारे के सारे जैसे बिजली का में बल्प टप से बंद हो जावे है सन्ना अटा चागया हा तो भाईयों गोहार लगी लोगाईयों की तो इज्जत वैसे भी ना है उच्छे कौन है लच्छो गुर्राई मुगण की माई ने चूटी काटली चुपकर मरी हुआ यूं सरपंच की आवाज मुझी कलन की मुर्गी घर से भाग गई कहानी का शिर्शक मुर्गी भाग गई कलन की मुर्गी घर से भाग गई हुजूर भगाली गई कलन मिन में आया बीच में मत बोल लठैत ने कमर में डंडा गोजड़ा कलन कमर पकड़के बैठिया माई बाप सच्चे तो कहत हैं घर से भागी नहीं भागा दी गई घर से भागी नहीं भागा दी गई अरे हुजूर अभी पिछली दिवाली पर हामिद मिया ने दो महीने लगा कर दिवार की कलई करी थी वो साव सुत्री दीवार पर चार पे डिखे रही है प्ये मरी मुर्गी के 4 पेर है ना चार पेर की मुरगी है कलण मिया जोनकी की हम माठ सश मि पाचयों पंचों ने पूछा क्यों रे कलन कोई पशाक्षुभा हां माली ये पंडित है है काहे हम्रा नाम तुम कैसे लिए पंडित का नाम तुम कैसे लिए अरे हजूर इस पंडित की मुरगे की नजर थी हमरी कमसंसी मुरगी पर मेरे मुरगे को पूरे महले की पूरे गाउं की मुरगिया इशारे करें हैं वह तुमरी मुरगी को क्यूं लेके भागे गा उसके पास तो बहुत सारी मुर्गियां थी, किसी को भी लेके जाए सकता था, तुम्री को क्यों लेके जाएगा, ललन की घरबाली बोली, का बताएं हजूर, ऐसी मुर्गी 20 कोस तक किसी गाह में न थी, दो दो जर्दी के अंडे देती थी, हाई हाई, दो जर्दी के अंडे, हमने तना सुने कभी, एक पंच की पत्नी ने ताना कसा, क्योरी, हमने तना खिलाये कभी तुमने, दो दो जर्दी वाले अंडे, पीछे से जोर से आवाज आई, कलन की घरबाली पलटके बोली, घीसा की दुलहन, तुम्रे दो दो खसाम है, हमने कभी पूछे क्या तुमसे, गंदी से गाली बकी, गीसी दुलहन ने, तो कलन की घरबाली भिलागा पीछे रहती, दो उनने भी बकी, सरपंच की आवाज मूची, आब तो किसी ने कचच कच करी, तो दाफा कर देना, तुरंद भगाय देना तुम यहां से, उस गंगु लठैत ने खडाक से डंडा पट नहीं हान, हजूर, हमरा मुर्गा हमरे घर है, हमरी मूर्गी भागी कहीं चुपाय दिया है, दो चार दिंबाद खुद भी घ़ोचाएगा, देख लिया ड़ा, हाई हमरे बूर्गा नहा छूरा हो गया, कच่ भी बोरता है कलन देखो हजूर देखो हम नहीं बोले पंडताइन फ़र्जन टांगडाई कलन की पत्नी बोली हम तो देखो कच्छों न बोले आप मना किये थे तो हम कच्छों न बोले तो करा मुझ की घरवाली चुप हो गई चुप होकर बड़ बड़ करती रही धीमी आवाज में कलन कुछ के पैरों में गिर गया बोला हुजूर कुछ कर देओ बहुत आस लेकिया है माई बात है हमरी मुर्गी खोड़ देओ माले करीब मानुस की दूआ लगेगी अरे परहट कोई इंसान है जो कुठाना कचेरी कर आए दे गई होगी कहीं आए जाएगी घूंघांके वैसे कि पिछले पांच सालों से यह गाओं दो भागों में बटा है ना इधर का आदमी अधर जा बैठे अरे तो जनावर को थोड़ी नरोक लोगे इधर से उधर ना पाए दिवार ना पांद कर पाए यह पंचायत है जो दोनों गाओं के बीच दोनों पाटों के पीच में फसी ठक्का देते हुए उसे एक और ले जाने लगी, अरे अरे का कर रही भाई पंड़े जोर जोर से आवाजे आने लगी, लोग भागे पंड़ताइन को कुछ समझ में आता, इससे पहले कलन की पत्नी ने उसके कान में कुछ कुछ सविसाया, बच्चन की खबर आई है पाज साल हो गए अब तो लच्छिनी से बिटिया हुई है तो हम सोचे तुमसे ऐसे बात करेगा तो मौका लगेगा नहीं तो हमने मूर्गी ने प्ताई दी एको पंचाय थी तो है जससे दोनों पाटों के लोग एक साथ बैट सके है और हम तुमसे कुछ बतिया पाते जोर-जोर से गाली बखने लगी कलन की पत्नी अब पंडिताईन समझीना पए कि ये हुआ क्या सरपंच ने हुकम सुनाया कोई अपनी मर्यादन न भूले सबका हुका पानी बन कर देंगे लोगों ने पड़ी मुश्किल से बीच बचाव करके तो उनों को अलग-अलग किया लोग कलन की बीवी और पंडिताईन को समझाए लगे दो ग्रूप बन गए लोगों ने दिलासा दिया चायदा कोई बात नहीं छोड़दा पंडिताईन एक टक उस परकत के पेड को देख रही थी जहां उसकी छोरी और कलन का छूरा पकड़ और पकड़ाई खेला करते थे उन दोनों ने शादी क्या की इस गाउं से नाते ही तूट गय गाउं दो भागों में बट गया धन्यवाद थोड़ा ऐसा अलग सा जोर्णों ट्राई किया था कुछ डिफरेंट कोशश करी थी हो सकता है सबको पसंद आई हूँ बहाँ छोटी सी कहानी है पिंक अन ब्लू मम्मा आप क्या कर रहे हो एक महीन सी आवाज मैं आपके लिए मोजे बुल रही हूँ सर्दिया आने वाली है ना और आपके छोटी छोटी पैरों को ठंड लग चाहेगी पर मम्मा आप तो मेरे लिए ब्लू कले की सौक्स बना रहे हो ब्लू कले तो बोईस का होता है अच्छा मेरी लाडू बहुत स्माट है यह भी पता है मैंने चाहती कि आप ब्लू और पिंक में उलज जाएं मैं आपको वो कलर पहनाऊंगी जो आपको पसंद आप अपनी चोईस का कलर पहनना इसलिए मैंने आपका रूम भी डिफरेंट कलर में करा है और आपके टॉइस में सारी वेराइटी है आपके टॉइस में डॉल्स भी हैं कार्ज भी हैं गन्स भी हैं अपने हिसाब से जिन्दगी जीना, जो मन करें पहनना, जो बढ़ाई चाहें करना, अपनी मर्जी का करियर चुदना, कोई कॉंप्रोमाईस मत करना. ममा, आप मुझे लौड कृष्णा की स्टोरी सुना रहे थे, जब दुर्योधन और अर्जुन उनकी मदद मांगने गए थे, आगे क्या हुआ ममा, हाँ, तब कृष्ण भगवान सो रहे थे, दुर्योधन क्रिष्ण के सिराहने बैठ गए, और अर्जुन क्रिष्ण के पैरों के पास दोनों हाँ जोड कर, खड़े रहे और उनके जागने का इंतजार करते रहे. सोचा, क्रिष्ण जब उठेंगे, तब बात कर लेंगे. जब क्रिष्ण जागेंगे, तो उनकी नजर अर्जुन पर पड़ेगी. यही हुआ, चलो, आपी बहुत काम करना है, दादी गुस्सा हो जाएगी, अगर उनकी चाई में देरी हो गई, और आपके पापा भी तो घर आने वाले हैं. मम्मा, पापा और दादी मुझसे प्यार तो करते हैं ना? यहा, अफकोस करते हैं बिठा, आप उनकी नन्ही सी परी जो हैं, वो आपसे बहुत प्यार करते हैं. सुनो, अगर तुम कहो, तो मैं कुछ तिनों के लिए अपने मम्मी पापा के पास चली जाओ, और फिर मॉसी से भी मिल लूँगी, वो बहुत अच्छी डॉक्टर हैं. क्यों परिशान होती हो, पती ने प्यार से गाल थप थप आया, मम्मी अपनी फ्रेंड को बहुत ट्रस्ट करती हैं, और मम्मी जो करेंगी, वो हमारे भले के लिए करेंगी, हमारे अलाबा, उनका है ही कौन, इतना खयार रखती है मम्मी तुम्हारा, तुम अपने पेरंस के घर बाद में चली जाना, डॉंट वली, परिशान मतो, चलो, चाहे बिलाओ, और कुछ चेक्स रखे हैं, उस पर साइन कर देना, अगले रोज, जब उसकी नीम खुली, तो उसने सोचा, अरे, आज तो वो बहुत सोली, आज तो उसने परी से भी कोई बात नहीं की, टाइम क पर साइस के साथ डॉक्टर के पास गई थी, इसके बाद उसने आसपास के महौल का जायजा लेने की कोशिश की, देखा सफेद रंगे पड़े, पलंग, सोफा, सब, हाँ, शायद वो अस्पताल में थी, क्या हुआ होगा, तभी पती ने कमरे में दाखिल होकर, आहिस्ता से उसका हाथ अपने हाथ में ले लिया, मम्मी को पता चला कि बेटी थी, इसलिए उन्होंने ये डिसिजन लिया, मैंने कहा था न, मम्मी जो करेंगी हमारे भलाई के लिए ही करेंगी, उसने अपना हाथ अपने पेट पर रखा, अब वहाँ कोई आवाज नहीं थी, कोई कहानी, कोई तर्क, कोई जान, कोई हसी, कुछ भी नहीं था. बहुत, बहुत धन्यवाद.